Hello guys, SK11 EXPERT channel में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करने वाला हूं जो आपको यहाँ पर ए वर्सेस सी एस के बीच में न्यूजीलैंड ओडीआई कप का, जो कि यहाँ पर फिर से स्टार्ट हो रही है गाइज। इसके कुछ मैचेस हो चुके हैं, फिर से यहाँ पर ये स्टार्ट हो रही है। तो ये आपको दूसरा मुकाबला खेला जाता दिखेगा। मॉर्निंग में ये मैच रहेगा, साढ़े तीन बजे इसकी डेडलाइन है, तो ध्यान रखिएगा। इस मैच की सारी अपडेट, final team update आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो वहाँ पर आप ज्वाइन जरूर कर लें। आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। final team update आपको वहाँ पर मिलेगी। अभी जो मैं टीम दूंगा वो बस सिर्फ अभी बेस्ट टीम ही रहेगी, जो final team update होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मॉर्निंग में मिल जाएगी, तो ज्वाइन जरूर कर लें गाइज। यहाँ पर साथ में तीन मैचेस एक ही टाइम में है, तो मेरे लिए तीनों मैचेस पॉसिबल नहीं है कि मैं कवर करूं, तो मैं यहाँ पर ये मैच कवर कर रहा हूं और अगला जो वीडियो आपको देखने को मिलेगा वो इस मैच का मिलने वाला है। तो चलिए फटाफट से मैं वीडियो को यहाँ पर स्टार्ट कर लेता हूँ। पहले मैं आपको दोनों टीम का स्क्वाड दिखा देता हूँ। ये आप यहाँ पर ऑकलैंड का यहाँ पर स्क्वाड देख सकते हैं। ये गाइज यहाँ पर बारह मेंबर का स्क्वाड है, इन्हीं में से आपको प्लेयर से दिख जाएंगे। वहीं पर ये देख सकते हैं आप यहाँ पर सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट का यानी कि सेंट्रल स्टैग का स्क्वाड, ये भी बारह मेंबर का स्क्वाड है, इन्हीं में से आपको प्लेयर्स खेलते दिख जाएंगे। अब मैं आपको ऑकलैंड के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो पर लेके चलता हूँ। अभी तक छः मैचेस खेली है ऑकलैंड की टीम, जिसमें से दो जीती है, तो ध्यान रखिएगा उसका। तो ये छः मैचेस का गाइस स्टैट्स है। ये यहाँ पर बैटिंग का है, फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है, और ये बॉलिंग का है। आप देख सकते हैं एक एक प्लेयर का आपको सारा कुछ जानकारी मिल जाएगा, तो आप देख लें अच्छे से। उसके अलावा ये यहाँ पर देख सकते हैं सेंट्रल स्टैग का, जो कि सबसे नीचे है, छः मैच में से मात्र एक ही जीती है, तो उसका भी आपको ध्यान रखना है। ये यहाँ पर स्टैट्स आप देख सकते हैं सेंट्रल स्टैग का, ये बैटिंग का है और ये बॉलिंग का है। अब चलिए हम अपनी फटाफट से टीम डिस्कस कर लेते हैं। गाइस टीम डिस्कस करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर कुछ पॉइंट सिस्टम में यहाँ पर चेंजेस हुए। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है the new cricket fantasy point system will be follow to calculate points for this match, यानी कि इस मैच से यहाँ पर नया पॉइंट सिस्टम लगने वाला है। तो मैं आपको पहले बता देता हूँ ये नया पॉइंट सिस्टम क्या है क्रिकेट का। तो जैसा कि आपको पता होगा ये ओडीआई का मैच है, तो हम ओडीआई ओडीडी ओडी में चलते हैं और वहाँ पर हम देखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक यहाँ पर बॉलिंग पॉइंट में यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर बोनस पॉइंट यहाँ पर जुड़ा है। एलबीडब्ल्यू अगर बोल्ड कोई बॉलर करेगा तो उसको प्लस, प्लस एट पॉइंट्स मिलेंगे, तो ध्यान रखिएगा इसका। वहीं पर बैटिंग पॉइंट्स तो मेरे हिसाब से सेम ही है, आप सब फिर से देख लीजिएगा, आप अच्छे से समझने के लिए मैं सिर्फ ऐसे ही आपको बता रहा हूँ ताकि आप ध्यान रखें। अब चलिए हम अपनी टीम डिस्कस करते हैं और जो अदर पॉइंट मिल गए इससे बॉलर्स को और फायदा हो गया गाइस, तो बॉलर्स पर आप ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि बॉलर्स के फेवर में ज़्यादा पॉइंट सिस्टम मुझे लग रही है। तो ग्रैंड लीग में बॉलर्स को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, यहाँ पर बेन हॉर्न अनअवेलेबल है इस मैच के लिए, स्क्वाड में नहीं है तो नहीं खेलेंगे, फिलिप्स भी नहीं है और बी विगिंस भी नहीं है, तीनों प्लेयर्स नहीं खेलने वाला। हो सकता है आपका ओपोनेंट यहाँ पर तीनों में तीनों में से दो प्लेयर्स को जरूर लेकर आए मॉर्निंग में, बेन हॉर्न को और विगिंस को, ऐसा हो सकता है क्योंकि मैच मॉर्निंग में है गाइस, तो हो सकता है आपका ओपोनेंट चेंज ना कर पाए। तो यहाँ पर जो अच्छी ऑप्शन वो क्लेवर ही बचती है, या तो ये ओपन करेंगे और नहीं तो चौथे नंबर पर आएंगे। वहीं पर इनके बारे में बता दूँ, ये भी ओपनर ही है, वैसे मिडिल ऑर्डर में भी खेल सकते हैं लेकिन ज़्यादातर ओपन करते हैं। तो अगर ये ओपन करते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक रहेगी और आप ग्रैंडिंग में जरूर ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ओपन करते हैं तो वैसे आपके लिए जो सेफ ऑप्शन है वो क्लेवर ही रहने वाली है। बैटिंग सेक्शन पर आता हूँ, पांच यहाँ पर बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ। जॉर्ज वर्कर जो कि ओपन करेंगे, अच्छा खेले इस सीजन। रॉस टेलर ये स्क्वाड में जुड़ चुके हैं गाइस, तो इनको मैं जरूर लूँगा। इनका 48 का एवरेज है ओडीआई में, आप जरूर जानते होंगे इनको। विलियम ओडोनल को लूँगा जो कि टीम के टॉप स्कोरर है, और विल यंग को भी लूँगा, ये भी बहुत अच्छे प्लेयर हैं, अभी इनका सुपर स्मैश भी बहुत अच्छा गया है। वहीं पर रॉबर्ट ओडोनल को भी मैं लूँगा। तो पांचों बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, पांचों अच्छा कर सकते हैं। आप अगर किसी एक को ड्रॉप करना चाहते हैं, मुझसे पूछना चाहते हैं मैं किसे ड्रॉप कर सकता हूँ, तो मैं वर्कर को करूँगा, लेकिन अभी के लिए मैं पांचों के साथ जा रहा हूँ। वहीं पर गप्टिल मन्नो अवेलेबल नहीं है। टॉम ब्रूस बहुत अच्छी ऑप्शन है, टीम के कैप्टन है, मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। जी बैगिन ओपन कर सकते हैं, तो आप ट्राई कर लीजिएगा। और बेन स्मिथ यहाँ पर स्क्वाड में नहीं है, नहीं ट्राई करना आपको। और लियोपार्ड बॉलर है, तो अगर आपको ट्राई करना हो तो कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन पर आता हूँ, दो प्लेयर्स के साथ जा रहा हूँ, जॉस क्लासन और सिनसोलिया। दोनों बैटिंग बॉलिंग मुझे करके देंगे देंगे। सिनसोलिया बैटिंग ऑलराउंडर है और जॉस क्लासन गाइज यहाँ पर दोनों काम करते हैं। ये भी बैटिंग ऑलराउंडर ही है, लेकिन बॉलिंग सोलिया से ज़्यादा क्लासन करते हैं। तो दोनों के साथ जाना चाहूँगा। सोलिया ओपन करेंगे, क्लासन पाँचवें या फिर छठे नंबर पर आएंगे। उसके अलावा ऑप्शन में यहाँ पर डगी ब्रेसवेल स्क्वाड में नहीं है, न्योमा बार्नेट नहीं है, हैरिसन है, अगर खेलते हैं तो अच्छी ऑप्शन ग्रैंड लीग में ट्राई करें। फांस नहीं है, चैपमैन भी नहीं है और स्कच मुलियन भी नहीं है। बॉलिंग सेक्शन पर आते हैं, तीन प्लेयर्स के साथ जा रहा हूँ। ब्लेयर टिकनर जिनकी स्क्वाड में यहाँ पर यहाँ पर वापसी हुई है, इनका सुपर स्मैश बहुत अच्छा गया है, तो बहुत अच्छा ये कर सकते हैं। उसके अलावा वैन व्हीलर, इनकी भी वापसी हुई है बहुत दिनों बाद, ये भी गाइज बहुत अच्छे यहाँ पर left arm fast medium bowler हैं और ये बैटिंग भी करना जानते हैं, तो आठवें नंबर पर बैटिंग भी मुझे करके देंगे, इसलिए मैं इनको ले रहा हूँ। और तीसरा मैं यहाँ पर लूँगा विलियम सोमरवेल, ये भी बैटिंग कर सकते हैं और ऑफ स्पिन डालेंगे। वहीं पर एक मैं प्लेयर बहुत बड़ा मिस कर रहा हूँ, रॉस्टर ब्राक, इनको मुझे लेने का पूरा मन है, बहुत अच्छे बॉलर ये भी मुझे लगे हैं, इनका सुपर स्मैश भी अच्छा गया है और इसी, इस टूर्नामेंट में भी परफॉर्मेंस अच्छा है, तो इनको आप ले सकते हैं। मैं डेफिनेटली इनको लेने की कोशिश करूंगा, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पर नहीं ले रहा। उसके अलावा आपके पास ऑप्शन है बी लिस्टर है, ये भी अच्छा कर सकते हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट ये भी है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। जेडन लॉनक्स और गाइस यहाँ पर एक प्लेयर है अजाज पटेल, अजाज पटेल, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा, दोनों लेफ्ट आर्म है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो आप दोनों में से देखना होगा किसे टीम खिलाती है। अभी के लिए कंफ्यूजन है इसलिए मैं उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। लुइस डेलपर्ट को आप ले सकते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालेंगे, लेकिन उतना मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, ग्रैंडिंग में ट्राई कर सकते हैं। तो ये अभी के लिए टीम बन जाती है। कैप्टनसी मेली क्लासन को जाएगी जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों, दोनों करके देंगे, और वाइस कैप्टनसी विलियम को। इसमें ऑप्शन मैं आपको दे देता हूँ, रॉस टेलर बहुत अच्छी ऑप्शन है, यहाँ पर विलियम और डोनाल्ड टॉप स्कोरर है, ये भी बहुत अच्छी ऑप्शन है। सिंसोलिया बहुत अच्छी है बैटिंग बॉलिंग, तो ये तीनों बहुत अच्छी है। वर्कर को काफ़ी लोग करेंगे, लेकिन आप वर्कर को इस मैच में कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, वर्कर भी अच्छे वैसे आप कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में आपको <coughs> बेन व्हीलर को करना है, टिकनर को करना है और सोमरवेल, तीनों बॉलर को करना है गाइस, ध्यान रखिए। व्हीलर और सोमरवेल को करिएगा तो बैटिंग बॉलिंग बैटिंग भी वो करके देंगे, तो दोनों को आप जब डेफिनेटली ट्राई करिएगा, क्योंकि जो नई पॉइंट सिस्टम आई है वो ज़्यादा बॉलर्स को फेवर कर रही है। तो ये अभी के लिए टीम बनती है गाइज, इसे बिल्कुल भी फाइनल टीम ना माने। फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो ज्वाइन जरूर कर ले। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर ले, फाइनल टीम अपडेट मैं आपको वहाँ पर दे दूंगा। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। आने वाली वीडियोज़ के लिए आप यहाँ पर चैनल के साथ बने रह सकते हैं। अगर आपको वीडियो में थोड़ा भी कुछ अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं, ताकि जो आप आने वाली वीडियोज़ है उनकी नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द मिलता हूँ गाइस मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।